ज्योतिषपीठ के शंकराचार्य अविमुक्तेश्वरानंद सरस्वती ने कहा कि वो जोशीमठ आपदा प्रभावितों के साथ खड़े हैं। ज्योतिर्मठ की ओर से उन्हें हर संभव सहयोग दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि आपदाग्रस्त जोशीमठ में पिछले एक महीने के अंदर ये तीसरी यात्रा थी। शंकराचार्य ने कहा कि आगामी 12 फरवरी को शीतकालीन अवकाश के बाद माननीय उच्च न्यायालय nainital में जोशीमठ आपदा प्रभावितों को न्याय दिलाने के लिए मजबूती से पक्ष रखेंगे। शंकराचार्य ने आपदा पीड़ितों से सभी पहलुओं पर विस्तार से चर्चा की। दो दिवसीय प्रवास के दौरान ज्योतिर्मठ परिसर में आपदा प्रभावितों से भेंट करते हुए शंकराचार्य ने आपदा पीड़ितों से उनकी आपबीती भी सुनी।